भगवान ने संसार क्यों बनाया? स्वाभाविक प्रश्न उठता है, क्योंकि हम दुखी हैं, परेशान हैं, भगवान आनंदमय है। तो जो अखंड ज्ञानात्मक भगवान है उसको क्या सूझी थी कि इस प्रकार से संसार बनाए, हम लोग दुखी हो, परेशान हो। तो ये प्रश्न बहुत से लोग पूछते हैं। इसका हम एक दृष्टांत उत्तर के रूप में सुनाते हैं कि एक अरबपति था, उसका इकलौता बेटा था पंद्रह साल का। वो अरबपति एक दिन ऑफिस से बाहर गया हुआ था टूर पर, बेटा ऑफिस में खेल रहा था, टाइम पास कर रहा था पिताजी के ऑफिस में। उसको एक पंद्रह वर्ष पुराना समाचार पत्र दिखा। उसकी दृष्टि गई वहां पर, हेड एक हेडलाइंस थी, अरबपति ने एक अनाथ बच्चे को गोद लिया। उसका हृदय धक हो गया। ध्यान से पढ़ा, उसके पिताजी का नाम लिखा था। उसने कहा, क्या मैं गोद में लिया हुआ बच्चा हूं? जब पिताजी आए वापस कुछ घंटे के बाद, उसने कहा, पिताजी ये समाचार पत्र देखिए, इसमें क्या सही लिखा है? पिताजी की गर्दन झुक गई। उन्होंने कहा, बेटा ये सही है, पंद्रह साल पहले मैंने तुझे गोद लिया था, तू अनाथ था। बेटे का हृदय टूट गया। उसने कहा, पिताजी मैं आपसे प्रश्न करता हूं कि आपने मुझे गोद क्यों लिया? वो अरबपति ने बड़ा सुंदर उत्तर दिया। उसने कहा, बेटा मैं तो अरबों का मालिक हूं, मेरे पास कोई धन की कमी नहीं थी और धन से संसार का सभी कुछ खरीदा जाता, मेरे पास किसी सामान की कमी नहीं थी, न ऐश्वर्य, न प्रतिष्ठा, न संसार के भोग सामग्री। लेकिन मैं कमी अनुभव करता था कि मेरे पास कोई नहीं है जिसके साथ, जिसको मैं ये सब दे सकूं, जिसके साथ मैं ये सब बांट सकूं। तो मैंने तुझे इसलिए गोद लिया ताकि अपना सब कुछ मैं तुझे दे सकूं। उसमें जो सुख मिलेगा वो इसके उपभोग में नहीं मिलेगा।
ऐसे ही भगवान तो परिपूर्ण है, आत्माराम है, पूर्ण काम है, सदा तृप्त है, सर्वशक्ति संयुक्त है, उन्हें किसी चीज की कमी नहीं। लेकिन वे जीव को बनाते हैं, बनाए, अनादिकाल से बनाए, इसलिए बनाए कि ये जीव एक दिन योग्य हो जाएगा और जब योग्य हो जाएगा अपना सब कुछ मैं जीव को दे दूंगा, अपना अनंत ज्ञान, अपना अनंत प्रेम, अपना अनंत आनंद। तो भगवान हमको इसलिए नहीं बनाए कि हमको संसार में जूते चप्पल पड़े, भगवान इसके लिए बनाए कि एक दिन हम योग्य पुत्र बनके, सुपूत बनके और भगवान की सब आध्यात्मिक संपत्ति में भागीदार बन जाएं।